हलो दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SV Classes तो आईए आज हम जानेंगे के एक्सल क्या होता है और इस पर कैसे वर्क करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड़क्शन आफ एक्सल देने जा रहा हूँ तो यह आपका पहला दिन है और यह हमारा पहला वीडियो है एक्सल का तो इसलिए हमने यहाँ पर फर्स टे लिखका है तो आईए spreadsheet कभी भी मैं spreadsheet की बात करूँ या worksheet की बात करूँ तो वो दोनों एक ही चीजे है तो सबसे पहले what is spreadsheet generally यह क्या है एक electronic document होता है जो spreadsheet कहते हैं अब वो एक electronic document है यहाँ पर लिखा हुआ भी है जैसा की an electronic spreadsheet is used for analyzing electronic spreadsheet हम क्यों कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पर चुभी data save होता है वो zero और one की form में होता है computer के अंदर और हमारा जो data है यह digital data है digitally data save होता है तो इसलिए हम इसे electronic spreadsheet कहते हैं an electronic spreadsheet spreadsheet बोल दूँ मैं या worksheet बोल दूँ एक ही बात है an electronic spreadsheet is used for analyzing, sharing analyze means पूरा data calculate करके एक साथ दिखाना या पूरे data का एक summary देना तो is used for analyzing means उसको analyze करना sharing, share मतलब आप जैसे अपनी photo facebook में कई लोगों के साथ share करते हैं तो इसी तरह आप अपना data भी कुछ business partners के साथ share करते हैं तो अपने data को भी आप इसी तरह save कर सकते हैं मैनेजिंग यानि उसको manage करके रखना अपने data को कोई update है तो उसमें update करना data में managing information for accounting purpose आप अपने data को accounting purpose के लिए manage कर सकते हैं mathematical calculation कर सकते हैं इसके अंदर budgeting billing और budget और bill भी इसके अंदर तेयार कर सकते हैं तो the spreadsheet program also provides tool for creating graphs and inserting picture etc जो आपका worksheet है या spreadsheet है वो आपको कुछ ऐसे programs भी provide करता है जिसकी help से आप अपने data को graphs के through represent कर सकते हैं या उसके अंदर pictures वगेरा भी आप insert कर सकते हैं तो आएए next page पर चलते हैं तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आपका Excel का layout दिखाया गया है तो Excel के layout में आपके सामने हैं यह देखिए यहाँ से यह है हमारा column और इसे कहते हैं हम row तो यह जो है यह row number है 1234 यह हमने एक row दिखायी हुई है और एक column दिखाया हुआ है अच्छा जो भाग middle में आया जो इन दोनों के collect होने से जो बीच में एक cell आ रहा है उसका नाम क्या है E7 दोस्तो E7 इसका नाम क्यों पड़ा क्योंकि अगर हम इधर से देखें तो column में E है और इस side से देखें तो 7 है तो इसका नाम है E7 यह हमारा name box है तो E7 नाम क्यों पड़ा जिसे कि आपको किसी का घर धूनना है या find करना है तो उसके लिए आपके पास एक particular address होता है तो इसी तरह आप जब Excel के अंदर देखेंगे तो हर Excel का एक particular address है for example अगर मैं इस cell के बारे में बात करूँ तो यह है हमारा यह देखें दोस्तो अगर मैं इस cell की बात करता हूँ तो यहां से हमारा यह रहा G और यहां से यह रहा 2 तो इस cell का नाम है G2 ठीक है दोस्तो तो इसी तरह अगर मैं इस cell की बात कर रहा था तो इस cell का नाम है E और यहां से यह 7 यहां से यह 7 ठीक है दोस्तो तो इस cell का नाम है address of the cell what is the address of the cell is E7 ओके तो E में अच्छा दोस्तो तो हमने आपको यह हमारा column है यहां से और यह हमारी row है तो चलिए आगे चलते हैं यह देखिए दोस्तो नया page खुल गया elements of electronic spreadsheet तो elements क्या क्या होते हैं इसके अंदर सबसे पहले इसके बारे में जानेंगे a spreadsheet which is also known as a worksheet देखिए दोस्तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि spreadsheet को हम work sheet भी कह सकते हैं a spreadsheet which is also known as a worksheet is an electronic document यह एक टाइप का electronic document है in which data is organized in the row and column of a grid तो दोस्तो इसका कहने का मतलब यह है कि जो हमारा Excel है उसको सबसे पहले तो हम spreadsheet भी कह सकते हैं या worksheet भी कह सकते हैं और यह एक electronic document है जिसके अंदर data row और column के row और column से बनता है जो कि एक grid के रूप में होता है जैसे आप row and column देख रहे हैं तो इसी को हमें grid कहते हैं can be used to calculation और यह जितने भी cells हैं यह सारे cells calculation के लिए use किये जाते हैं तो each worksheet contain 10,48,576 rows यानि हर एक row के अंदर 10,48,576 rows होते हैं row की संख्या कितने होती है अगर आप Microsoft Office 273 में देखेंगे तो उसमें row की संख्या कुछ कम है मगर आज हम Microsoft 10 या 213 में देखें तो इसके अंदर row की जो संख्या है वो 10,48,576 है each worksheet contain 16,384 columns अगर हम हर एक worksheet की बात करें और आप से कोई पूछता है कि इसके अंदर कितने column होते हैं तो आप कहेंगे 16,384 columns अच्छा दोस्तों कई बार सवाल यह आ जाता है कि अगर इतने row हैं और इतने column हैं तो सीधी सी बाते इन दोनों को multiply कर दीजिए और आपके पास उसके total cell आ जाएंगे ठीक है दोस्तों तो देखें तो आपसे अगर कोई पूछ रहा है कि how many cells are in Microsoft Office 2010 या 2010 का जो Microsoft Office है उसके अंदर कितने cell हैं तो आप कहेंगे 17,78,69,184 क्या हैं यह यह इसके अंदर cells हैं cells यानि जो हमने अभी आपको बताए जो छोटे-चोटे address होते हैं जिसके अंदर ठीक है दोस्तों तो जैसे अभी हमने आपको बताया था कि E7 एक address है तो इसी तरह से यह भी एक address है ठीक है दोस्तों आगे चलते हैं The intersection of each row and column is called cell अगर आप देख रहे हैं कि एक cell उपर से और एक नीचे से column टकरा रहा है तो यह intersection of row and column तो intersection अगर किसी भी row and column का करेंगे तो बीच में एक डबा बनेगा जिसका नाम है cell और उस cell का कोई न कोई address होता है जो कि मैं आपको थोड़ी दर पहले बता चुका हूँ it may be hold number या तो यह number इसके अंदर इसके अंदर जो entries हम क्या क्या कर सकते हैं उसके बारे में बताए जा रहा है कि it may be hold number number formulas या तो इसके अंदर number हो सकता है formula हो सकता है कोई भी text हो सकता है किसी का जैसे नाम लिख रहे हैं आप या किसी गाओं का नाम है किसी जगे का नाम है तो कुछ भी टेक्स्ट हो सकता है date and time etc. या तो आप उसके अंदर फिर date भी एंटर कर सकते हैं और time भी एंटर कर सकते हैं ठीक है दोस्तों आगे चलते हैं आप workbook is a document that contain one or more worksheet आछा तो जो workbook होती है workbook क्या होती है जैसे आपके पास एक kitab है तो इक excel के हिसाब से अगर देख जाए तो वह आपके लिए workbook है मगर worksheat क्या है किताब के अंदर कई सारे pages i재 तो वह आपकी worksheet या आपके पास a copy है तो copy के अंदर जितने भी है उसको एक तरह से workbook मान लीजिए ठीक है दोस्तों तो आपके घर पे जो book पड़ी है और Excel के अंदर भी book है तो उसके अंदर कुछ pages है तो Excel में उसे हम sheet कहेंगे नॉर्मल लाइफ में उसे हम pages कहेंगे तो इसी तरह by default Excel के अंदर तीन sheets पहले से ही open होती है ठीक है दोस्तों A workbook is a document that contains one or more worksheets कहां तक होती है दोस्तों चपन worksheets होती है इसके अंदर ठीक है दोस्तों A formula is an equation that calculate the value that to be displayed Excel के अंदर जब हम काम करते हैं तो हमें formula के उपर काम करना पड़ता है तो इसका कहने का मतलब है Excel A formula is an equation formula एक ऐसा equation होता है जिसके जरीए आप जो answer चाहते हैं चाहे वो गुना भाग करके हो या कोई formula लगा के हो तो वो आपको display करके देगा जो की answer बिल्कुल correct होगा अगर आपने correct formula लगाया है तो A formula when used in worksheet it must begin with equal to sign Suppose that आप कोई भी formula Excel के अंदर use कर रहे हैं तो वो हमेशा equal to sign या plus sign के साथ use कर सकते हैं या आप चाहें तो किसी कोई ऐसी condition में आपको negative data चाहिए, negative mark में, negative sign में data चाहिए तो उस condition में आप negative enter कर सुरू में negative enter करके भी उसका calculation कर सकते हैं तो generally लोग equal to या plus का sign use करके formula लगाते हैं आए आगे चलते हैं, a cell pointer is a boundary that specify which cell is active at a present time आपने देखा होगा cell pointer के उपर जिस भी cell पर आप लिख रहे होते हैं उसके चारो और एक काला काला boundary बनी होती है तो उस boundary का मतलब क्या है? उस boundary का मतलब है कि उस cell का नाम active cell है क्योंकि आप presently जिस भी cell पर typing कर रहे हैं एक black line से घिरी हुई है और उसी को हम active cell कहते हैं active cell वो होता है जिसके अंदर आप उस समय में काम कर सकते हैं ऐसा कभी नहीं होता कि आप आपका active cell कहीं और दिखाई दे रहा और आप कहीं और type कर लें ऐसा नहीं हो सकता जहां पर आपका active cell है आप जो भी keyboard से type करेंगे वो वहीं पर type होगा तो आएए आगे चलते हैं a cell address is recognized by column label and row number तो cell का जो address है वो हमें कैसे पता चलेगा वो हमें column के label यानि column ABCD होता है और row number यानि 1234 for example c2 का मतलब क्या है अगर हम c2 को देखा जाए तो यह क्या है यह एक address है और इसका मतलब है c यहां पर column है और दो number क्या है वो row है ठीक है दोस्तों आगे चलते हैं मैं आशा करता हूं आपको सब कुछ सही से समझ में आ रहा होगा तो हम अब आपको जो Excel का structure है जो आपको Excel आपके output window पर जैसे दिखाई देती है तो उसके अंदर क्या क्या contents है उसके बारे में कुछ बताने जा रहे हैं तो यह देखिए दोस्तों यह आपका title bar है टाइटल बार ठीक है दोस्तों टाइटल बार है टाइटल बार के अंदर आप मान लीजिए अपने Excel sheet को किसी नाम से save करते हैं तो वो नाम उसमें लिखावाता है या by default इसमें workbook 1, workbook 2 लिखावाता है या new microsoft excel workbook लिखावाता है ठीक है दोस्तों आप यहां पर देखिए यहां पर देखिए आप आपको यहां पर आप यहां पर देख रहे हैं आपको यहां पर formula bar दिखाई देगा ठीक है दोस्तों तो यह देखिए यह जो आपका home, insert, page layout, formula bar, data, review, view यह जो जितने भी option है इसको हम कहते है tab list तो यह है आपका tab list ठीक है दोस्तों यह है आपका formula bar यह वाला जो बार आप देख रहे हैं यह आपका formula bar है तो मैं आपको tab list के बारे में बताता हूँ tab list के अंदर हमारे option होते हैं home, insert, page layout, formulas, data, review, view तो यह सारे जो option हैं यह आपके tab list के अंदर आते हैं इनको हम बोलते हैं generally tab बोलते हैं ओके दोस्तों अच्छा यह आपका formula bar है, formula bar generally क्या होता है कि इसके अंदर आपको आप जो भी formula Excel के अंदर लगाएंगे वो formula आपको यहां पर displayed होगा ठीक है दोस्तों यह आपका title bar है जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ यह जो आपका नाम है यह title bar के अंदर आता है अच्छा quick access toolbar तो Excel के अंदर हमें कुछ ऐसे tools दिये गए हैं जिसका आप quickly use कर सकते हैं इसके नाम से ही पता चलता है कि आप use कर रहे हैं quick access toolbar means you have you can quickly access whatever you want मान लीजे आप चाते हैं कि हम चो काम कर रहे हैं उसे directly हम save कर ले तो आप इस button पर जाके click कर सकते हैं ठीक है दोस्तो अच्छा name box मैंने आपको पहले भी बता है for example हमारा ये वाला cell जो दिखाई दे रहा है ये active cell है तो इस समय हमारा address क्या है यहां से A और इस side से 1 तो यहां पर देखे name box में A1 तो name box generally आपके cell का address बताता है जो कि जो cell active cell पे जब भी आपका cursor active cell पे है या जो भी cell at present time active है उसका ये address बताएगा name box ठीक है दोस्तो अब आपको active cell क्या होता है active cell जो है जिसके चारोत अब से काली काली boundary दिखाई दे और जो भी आप अपने keyboard से type करेंगे वो उसी के अंदर type होगा तो वही आपका active cell है ये देखिए दोस्तो इसे हम normal cell बोलते हैं जैसे normally हम इसे cell भी कह सकते हैं ठीक है दोस्तो ये जो चोटे-चोटे डब्बे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं इसे हम generally cell कहते हैं ठीक है दोस्तो ये जो आपको 1, 2, 3, 4 यहाँ ये आपको numbers दिखाई लेबल अच्छा दोस्तो ये है seat tab scroll button मान लिजे ये जैसे मैं seats के बारे में बता रहा था तो ये 3 seats by default इसके अंदर पहले से ही open हैं अगर आप चाहें तो और भी seats open कर सकते हैं ये देखिए दोस्तो यहाँ पर 1, 2, 3 seats हैं अगर मान लिजे आप 40-50 seats चूज कर रहे हैं तो आप यहाँ पर हैं और 40-50 seats वो hide होंगे तो इधर की तरफ जाने के लिए यहाँ पर हम click करते हैं ठीक है दोस्तो तो यहाँ पर हम click करेंगे back यानि seat number 1, 2, 3 देखने के लिए फिर इधर click करना पड़ेगा ये देखिए दोस्तो seat tab है इसके उपर आप जहाँ भी click कर देंगे उस seat पर आप चले जाएंगे ठीक है दोस्तो इंसर्ट seat tab इंसर्ट seat tab का मतलब है कि आपके पास अभी by default 3 sheets है यहाँ पर आगर आप यहाँ click करते हैं तो एक नई sheet और इंसर्ट करते हैं मतलब sheet number 4 ठीक है दोस्तो मान लिजा आपके पास आपके copy में 3 pages है और आप एक चौथा page भी चाहते हैं तो वह आपको favicall से या gum से आपको जोड़ना पड़ेगा तो इसी तरह इसमें आपको भी insert करना पड़ता है कुछ pages कुछ pages आपको इसमें insert करने पड़ते हैं जो आप insert button पर click करके insert sheet tab अगर आपको sheet tab जाए तो यहाँ insert करिए यहाँ पर click करिए okay अच्छा दोस्त आपको आपको किसी भी 5-6 cell पर अगर select कर लेते हैं अगर 5-6 cell को एक साथ select करते हैं तो उसके इंदर जो भी data है उसका total sum बताएगा उसका average बताएगा और उसका count बताएगा count मतलब आपने 6 cell select ही है तो आपको count करके बताएगा कितने cells में data हैं for example आपने 6 cell select कि हैं और 4 cell के अंदर data है तो वो count के अंदर 4 बताएगा यहीं पर सब कुछ लिखा वाएगा कि count 4 cell जो भी 4 cell है जिसके अंदर data है उन 4 का sum और उसका average तो यह सारी चीजें इसके अंदर बताएगा जाती है